So hello traders, welcome back to our new YouTube video. तो वीडियो का टॉपिक और थंबनेल देख के आप लोग समझ गए कि आज की इस वीडियो में हम लोग किस टॉपिक के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं। आज के इस वीडियो में आप लोग के साथ Quotex का एक ऐसा Bug रिवील करने वाला हूँ जिसकी एक्यूरेसी देख के आप लोग शॉक होने वाले हैं, क्योंकि इसमें हम लोग price action का भी यूज़ करने वाले हैं, एक इंडिकेटर का भी यूज़ करने वाले जो कि टोटली price action के बेसिस पर ही है, वो भी कैंडल रिएक्शन का भी यूज़ करने वाले, Candle psychology का भी यूज़ करने वाले और भी बहुत कुछ हम लोग यूज़ करने वाले हैं जो कि मैं अभी आप लोग को वीडियो में बताऊंगा। अगर आप लोग वीडियो को देखने आए हैं ना तो वीडियो को एंडिंग तक देखना है, क्योंकि आधा अधूरा ज्ञान विनाश की ओर ले जाता है। और अगर आप लोग वीडियो को थोड़ा बहुत देख के या फिर आधा अधूरा वीडियो देख के जाने वाले हैं तो आप लोग डेफिनेटली लॉस करने वाले हैं, क्योंकि वीडियो के एंडिंग में आप लोग कुछ बोनस पॉइंट्स भी देता हूँ। और इस साथ ही साथ में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, कहाँ पे आप लोग को ट्रेड प्लेस नहीं करनी है, ये जो मैं आप लोग के साथ बताने वाला हूँ, कहाँ पे ये वर्क नहीं करता है, कहाँ पे हम लोग को अपनी ट्रेड्स को प्लेस नहीं करना, कहाँ पे हम लोग को लॉसेस से बचना है। तो वीडियो को एंडिंग तक देखना और वीडियो को विदाउट स्किप किए पूरा देखना, क्योंकि अगर आप लोग वीडियो को स्किप करके देखेंगे देखेंगे ना तो वहाँ पे आप लोग कोई भी अपना इंपॉर्टेंट पॉइंट मिस कर देंगे और उसके बेसिस पे आप लोग काफ़ी तगड़ा लॉस कर लेंगे। ओके, तो यहाँ पे हम लोग एक इंडिकेटर भी यूज़ करने वाले जिसका नाम है moving average. Okay, moving average के ऊपर मैंने ऑलरेडी काफ़ी अच्छा अपना एक पूरा वीडियो बना रखा है, तो आप लोग जाके उस वीडियो को भी देख लेना, क्योंकि इसमें मैंने काफ़ी अच्छी तरीके से बताया है मूविंग एवरेज कैसे वर्क करता है और ये है क्या। देखिए, मूविंग एवरेज कोई भी लैकिंग इंडिकेटर वगैरह नहीं है, ये एक काफ़ी बढ़िया इंडिकेटर जो कि बिल्कुल आप लोग के मार्केट के साथ ही में चलता है। ये बस आप लोग को ये बताता है कि कहाँ पे हमारे एक सपोर्ट लेवल है, कहाँ पे हमारे एक रेजिस्टेंस लेवल है, कहाँ से बायर्स एक्टिवेट हो सकते हैं, कहाँ पे सेलर्स एक्टिवेट हो सकते हैं, और इसके बेसिस में आप लोग को ट्रेड लेना बताने वाला हूँ। बट अगर आप लोग इसके ही ऊपर पूरे डिपेंड होकर ट्रेड लेने वाले हैं तो आप लोग फिर भी लॉस करने वाले हैं। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ पूरा वीडियो को देखना और बिल्कुल ध्यान से पूरे वीडियो को देखना। वीडियो स्टार्ट होने से पहले मैं आप लोग को बता दूं, मेरा एक TELEGRAM- चैनल भी जहां पे मैं रोज आप लोग को हंड्रेड परसेंट सोशल वाली ट्रेड्स प्रोवाइड करता हूँ, रोज बड़ी बड़ी कंपाउंडिंग कराता रहता हूँ। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मेरे कंपाउंडिंग सेशन का बैनर भी देख सकते हैं। यहाँ पे मैं हर रोज आप लोग को यहाँ पे फोर्टी डॉलर से लेकर वन फोर्टी डॉलर अपने कंपाउंडिंग ग्रुप में बनवाता हूँ। अपने वीआईपी मेंबर्स के रोज यहाँ पे साथ में five step compounding, three step compounding, two step compounding करवाता रहता हूँ, रोज बड़ी बड़ी श्योर शॉट देता हूँ। तो अगर आप लोग को मेरे साथ प्रॉफिट जनरेट करना करना है, आप लोग मार्केट में काफ़ी तगड़ा लॉस कर चुके हैं, प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनना चाहते हैं, तो आप लोग मेरे TELEGRAM- चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर जर्नी मेरे साथ स्टार्ट कर सकते हैं। ओके, जैसे मैं हर वीडियो में आप लोग को बोलता हूँ, सबसे पहले देखना है आप लोग को मार्केट के ट्रेंड को। अब आप लोग अभी यहाँ पे देख रहे हो तो अभी आप लोग को यहाँ पे पता नहीं चल रहा कि मार्केट का ट्रेंड कैसा है। ओके, तो यहाँ पे मैंने अपनी एक डाउन साइड में एंट्री प्लेस कर दी है। अभी आप लोग देखना इस ट्रेड में हम लोग यहाँ पे hundred percent deep direct short short win करेंगे और इसके पीछे का भी मैं आप लोग को लॉजिक बताऊंगा, मैंने यहाँ पे इस एंट्री को क्यों प्लेस किया है। ओके, तो यहाँ पे अभी तो ये हमारे अपोजिट डायरेक्शन में ही है, बट फिर भी हम लोग यहाँ पे प्रॉफिट में चल रहे हैं क्योंकि मैंने अपनी इस एंट्री को थोड़ा सा लेट लेट प्लेस किया। मुझे पता था पहले ये ऊपर जाएगी और उसके बाद ही नीचे आने वाली है। ओके, तो यहाँ पे मैं आप लोग को समझा देता हूँ। सबसे पहले आप लोग क्या करना है, आप लोग को मार्केट के ट्रेंड को देखना। अगर मार्केट अप ट्रेंड में है, मतलब मार्केट अगर ऊपर जा रहा है तो आप लोग को यहाँ पे ट्रेड प्लेस करनी है अपनी अप डायरेक्शन में, मतलब यहाँ पे ग्रीन कैंडल पे। और यहीं पे अगर मार्केट डाउन ट्रेंड में है, मतलब मार्केट डाउन ट्रेंड में, तो आप लोग को ट्रेड प्लेस करनी है अपनी रेड कैंडल पे। ओके, तो यहाँ पे अगर आप लोग देखें तो यहाँ पे हमारी कैंडल नीचे आ चुकी है, अभी रेड में ही बनने वाली। यहाँ पे डेफिनेटली मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि ट्रेड हमें काफ़ी अच्छा प्रॉफिट जनरेट करके देगी। ओके, तो यहाँ पे जैसे कि मैं आप लोग को बोल रहा था, हम लोग को मार्केट के ट्रेंड को फॉलो करना है और उसके बाद आप लोग को देखना है मूविंग एवरेज के पास कहीं पे ना काफ़ी बढ़िया, काफ़ी बड़ी लॉन्ग कैंडल हमें देखने के मिले। अब वो लॉन्ग कैंडल या तो रेड भी हो सकती है या फिर ग्रीन भी हो सकती है। ओके, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मैंने अपने इस ट्रेड को यहाँ पे डीप डाइट श्योर शॉट विन कर लिया है और ऐसी श्योर शॉट मैं आप लोग को अपने इस वीडियो में देने वाला हूँ कि आप लोग भी ऐसे ट्रेड्स कैसे प्लेस कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखना। देखिए आप लोग को मैं बोल रहा था मूविंग एवरेज के पास आप लोग को देखना है काफ़ी बड़ी डीप, काफ़ी बड़ी एक कैंडल। देखिए ओके, यहाँ पे मुझे अपनी एक कैंडल बनती हुई देखने को मिल गई। देखिए ये एक काफ़ी बड़ी कैंडल है हमारी। बाकी इन सब कैंडल की अब मुताबिक ये कैंडल काफ़ी ज़्यादा बड़ी बनी है। देखिए ये कैंडल्स काफ़ी ज़्यादा छोटी छोटी बनी है, ये भी काफ़ी ज़्यादा छोटी छोटी बनी है। अगर कोई भी हमें काफ़ी ज़्यादा बड़ी अब ग्रीन या फिर रेड कैंडल अपनी मूविंग एवरेज को ब्रेक डाउन या फिर ब्रेकआउट देती हुई देखने को मिले तो उसके अपोजिट डायरेक्शन में आप लोग को अपनी एंट्री को प्लेस कर देनी है। जैसे कि अगर आप लोग देखें मार्केट के यहाँ पे ट्रेंड भी यहाँ पे ओवरऑल डाउन डायरेक्शन में था, डाउन डायरेक्शन के साथ साथ बट यहाँ पे मार्केट ने क्या किया, अपना जो ट्रेंड था मार्केट यहाँ पे अपना ट्रेंड चेंज कर चुका। यहाँ से मार्केट ने तो इतने ऊपर आए और मार्केट ने यहाँ पे हमारे मूविंग एवरेज को यहाँ पे ब्रेक डाउन दिया और ये कैंडल इन सभी की कैंडल के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा बड़ी है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करना है, अपनी जो कैंडल है उसके अपोजिट डायरेक्शन में प्लेस करनी है। अगर यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनी होती तो यहाँ पे हम लोग अपनी रेड कैंडल पे एंट्री प्लेस करते। अगर यहाँ पे रेड बनी जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं तो यहाँ पे हम लोग को ग्रीन कैंडल पे एंट्री प्लेस करनी थी और यहाँ पे हम लोग डीप डाइट श्योर शॉट विन करते। ओके, और ये मैं ऐसे कुछ एग्जांपल्स लेके आप लोग एक्सप्लेन करता हूँ। ओके ओके, तो यहाँ पे मैं कुछ एग्जांपल ढूंढ लेता हूँ पहले, मुझे काफ़ी बढ़िया से एक आधा एग्जांपल देखने की मिल जाए तो मैं आप लोग को एक्सप्लेन करूँ। ओके, अगर मुझे यहाँ पे और भी कुछ अपने लाइव एंट्रीज को प्लेस करने के लिए मिलेगा तो मैं अभी आप लोग के सामने लाइव एंट्री को प्लेस करूँगा और आप, आपके सामने मैं इन ट्रेड्स को विन करके बताऊँगा। ओके, अगर ये कैंडल काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे बड़ी बनती है तो यहाँ पे हम लोग क्या करना है, जैसे कि मैंने अभी आप लोग को बताया कमेंट सेक्शन में बताना मेरे बताने से पहले कि अगर ये कैंडल काफ़ी ज़्यादा बड़ी यहाँ पे राइट में बन गई तो हम लोग को नेक्स्ट कैंडल कहाँ पे प्लेस करनी है। नेक्स्ट कैंडल हम लोग को प्लेस करनी अपनी ग्रीन में। ओके, तो यहाँ पे एक बड़ी नहीं बनी, ये बिल्कुल नॉर्मल सी कैंडल बनी है। ओके, तो यहाँ पे और भी कुछ मैं यहाँ पे ऐसे ही ढूंढ के बता देता हूँ। अगर मुझे यहाँ पे लाइव एंट्री प्लेस करने के लिए नहीं मिलेगी ना तो यहाँ पे मैं आप लोग कुछ ऐसे एग्जांपल समझाते रहूँगा। देखिए जैसे कि मार्केट का यहाँ पे अगर आप लोग देखें तो मार्केट का ट्रेंड यहाँ पे कैसा है, मार्केट का ट्रेंड तो यहाँ पे अप डायरेक्शन में, और अगर मार्केट का आप लोग को ट्रेंड समझ में नहीं आ रहा है तो आप लोग यहाँ पे फाइव मिनट का टाइम फ्रेम ओपन कर लें, जिससे आप लोग को आइडेंटिफाई करने में काफ़ी ज़्यादा ईजी होगा। ओके, तो यहाँ पे अगर मार्केट का आप लोग ट्रेंड देखें तो यहाँ पे थोड़ा सा तो मार्केट ऊपर जा रहा है, बट ये मार्केट इतना ज़्यादा ऊपर नहीं जा रहा, थोड़ा बहुत कंसोलिडेटेड मार्केट है ये। ओके, वापस हम लोग यहाँ पे स्विच कर लेते हैं 1 मिनट के टाइम फ्रेम पे।
ओके, तो यहाँ पे मैं एक्सप्लेन करने वाला था आप लोग को। यहाँ पे देखिए ये कैंडल ने काफ़ी ज़्यादा हमें यहाँ पे ब्रेकडाउन देखने मिला। तो हम लोग को यहाँ पे क्या करना था, कहीं पे भी आप लोग को बस यहाँ पे एंडिंग में आप लोग को बताऊँ कहाँ पे आप लोग को एंट्री प्लेस नहीं करनी है। देखिए यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ये हमारी हमारी राइट कैंडल बनी, उसके बाद हम लोग कहाँ पे ट्रेड प्लेस करनी थी, अपने यहाँ पे अपोजिट डायरेक्शन में ग्रीन कैंडल पे। ओके, ये यहाँ पे प्लेस कर दी और उसके बाद यहाँ पे मुझे कोई से एक बढ़िया सा एग्जाम्पल देखने की मिल जाए जिससे मैं आप लोग को एक्सप्लेन कर पाऊँ कहाँ पे आप लोग को एंट्री प्लेस करनी है। ओके, तो अगर ये राइट कैंडल, ये ग्रीन कैंडल काफ़ी ज़्यादा बड़ी बन जाती है तो यहाँ पे हम लोग अपनी एक एंट्री को प्लेस कर पाएंगे, जिसमें आप लोग काफ़ी अच्छी तरीके से एक्सप्लेन भी कर पाऊंगा मैंने यहाँ पे क्यों एंट्री को प्लेस किया, इसके पीछे का लॉजिक क्या है। ओके, तो यहाँ पे भी ये नीचे आ रही है, यहाँ पे भी हमारा कोई भी ट्रेडिंग सेटअप नहीं बन रहा है अभी। बट I hope आप लोग को मैंने अच्छी तरीके से समझा दिया है ये Strategy हमारे कैसे वर्क करती है और इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा आप लोग एक्यूरेसी वाले सिग्नल्स कैसे ले सकते हैं। बट आप लोग को ये ध्यान रखनी है, इसमें आप लोग को थोड़ी बहुत पेशेंस की ज़रूरत है। जब तक आप लोग को प्रॉपर ट्रेडिंग सेटअप ना बने आप लोग को एंट्री प्लेस नहीं करनी है। आप लोग को प्रॉपर ट्रेडिंग सेटअप बन जाए, आप लोग अपनी एंट्री को प्लेस कर दीजिए बिल्कुल आंखें बंद करके। यहाँ पे मैं बोल रहा हूँ हंड्रेड परसेंट आप लोग अपनी एंट्री को विन करेंगे और काफ़ी ज़्यादा डीप विन करेंगे और साथ ही साथ में आप लोग का सेवर शॉट होने वाला है, ना कोई एमटीजी ना कोई कुछ भी ऐसा कुछ नहीं होगा। ओके, तो यहाँ पे भी कुछ नहीं हुआ, हमारा प्रॉपर ट्रेडिंग सेटअप नहीं बना जहाँ पे मैं आप लोग को एक्सप्लेन कर पाता। ओके ओके, तो हम लोग यहाँ पे थोड़ा बहुत ट्राई करते हैं, कोई भी हमें बढ़िया सा एक आध सेटअप मिल जाए तो मैं आप लोग को एक्सप्लेन कर पाऊँ, क्योंकि बहुत सारे लोग ये बोलते हैं कि भाई आपने लाइव तो प्लेस करके बताई नहीं, मतलब ये एक्यूरेसी वर्क नहीं करती। इसलिए मैं आप लोग के सामने एंट्री को प्लेस करके बताना चाह रहा हूँ कि भाई लाइव आप लोग के सामने मैं इस एंट्री को प्लेस करके बताऊँ। और एंट्री तक जरूर टिकना, क्योंकि मैं आप लोग को सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाला हूँ कहाँ पे आप लोग को एंट्री को प्लेस नहीं करना है। ओके, यहाँ पे भी हमारा कोई भी प्रॉपर ट्रेडिंग सेटअप नहीं बन रहा है। ओके, तो यहाँ पे हम लोग ज़्यादा वेट नहीं करते, यहाँ पे मैं एक और एग्जांपल लेके आप लोग को समझा देता हूँ। देखिए यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा हमें ग्रीन बड़ी रेड कैंडल बनती हुई देखने मिली। उसके बाद मैंने आप लोग को बोला था अगर मार्केट में ब्रेकआउट ब्रेकडाउन देखने मिले तो उसके अपोजिट डायरेक्शन में आप लोग को एंट्री को प्लेस कर देनी है। और सेम यहाँ पे भी कुछ ऐसा ही हुआ, मार्केट इतने नीचे आने का ट्राई किया, बट यहाँ पे मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि यहाँ पे ये कैंडल ऊपर ही बनेगी, ग्रीन में बनेगी। मैंने आप लोग को जैसे कि बताया था अपोजिट डायरेक्शन में आप लोग को एंट्री को प्लेस करना है। ओके, तो अगेन यहाँ पे मुझे कुछ एग्जांपल देखने को मिला। यहाँ पे हमारी इतनी बड़ी ये ग्रीन कैंडल ने एंट्री को प्लेस किया, ब्रेकडाउन ब्रेकआउट किया हमारे मूविंग एवरेज को। आप लोग क्या करना था, इसके अपोजिट डायरेक्शन में प्लेस करना था अपने एंट्री को। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसमें हम लोग यहाँ पे डीप डायरेक्ट शॉर्ट विन करते हैं। और यहीं पे इसका मैं आप लोग को एक और एग्जांपल दूँ, यहाँ पे इतनी बड़ी हमारे ग्रीन कैंडल ने ब्रेकआउट दिया हमारे मूविंग एवरेज को, तो हम लोग क्या करना था, नेक्स्ट कैंडल हम लोग को अपने अपोजिट डायरेक्शन में लगानी थी, मतलब हम लोग को यहाँ पे रेड कैंडल पे एंट्री प्लेस करनी थी। ओके, तो और भी मैं कुछ ऐसे एग्जांपल के बता देता हूँ। यहाँ पे इतनी बड़ी हमारी रेड कैंडल ने हमारी मूविंग एवरेज को ब्रेकडाउन दिया, हम लोग क्या करना था, इसके अपोजिट डायरेक्शन में अपनी एंट्री को प्लेस करना था। और हम लोग यहाँ पे ग्रीन कैंडल पे एंट्री प्लेस करते हैं, यहाँ पे हम लोग डीप डायरेक्शन से विन करते हैं। ओके, I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा यहाँ पे मैं क्या बताना चाह रहा था और पूरा यहाँ पे आप लोग क्या देखना है।
देखिए अब मैं आप लोग की सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूँ, आप लोग कहाँ पे एंट्री को प्लेस नहीं करना है। आप लोग मार्केट प्रॉफिट जनरेट कर, कर लेते हैं, बट आप लोग को ये पता नहीं होता कहाँ पे आप लोग को एंट्री प्लेस नहीं करनी है और आप लोग अपना सारा अमाउंट को लॉस कर देते हैं। ओके, तो जैसे कि मैं यहाँ पे आप, अगर आप लोग को बताऊँ तो देखिए यहाँ पे अगर हमारा कोई भी एक एस एन आर लेवल आ रहा होता, ओके, तो यहाँ पे मैं अपना एक एस एन आर लेवल बना के बताता हूँ, एज्यूम करके आप लोग को बोल देता हूँ कि यहाँ पर आप लोग एज्यूम कर लें। ओके, तो देखिए यहाँ पे अगर हमारा कोई भी एस एन आर लेवल आ रहा होता, यहाँ पे मैं इसका साइज़ इंक्रीज कर दूँ जिससे आप लोग विजिबल अच्छी तरीके से हो जाए। तो देखिए इतनी बड़ी ये हमारी राइट कैंडल तो बनती हुई देखने को मिली, बट ऊपर हमारा कोई भी एक एस एन आर आ रहा होता, जो कि हमारा एक एस एन आर यहाँ पे, ओके, यहाँ पे हमारा एक एस एन आर लेवल आ भी रहा है, तो हम लोग को यहाँ पे क्या करना है, इसका क्लोन लेके अपने एक प्रॉपर जोन में ड्रॉ कर देना। तो देखिए यहाँ पे हमारा एक एस एन आर लेवल भी आ रहा था। देखिए मार्केट ने यहाँ पे साथ ही साथ में हमारे एस एन आर लेवल को ब्रेक, ब्रेक डाउन दिया और हमारी मूविंग एवरेज को ब्रेक डाउन दिया। तो जब भी आप लोग को काफ़ी near by S N R level दिखे ना, जहाँ पे आप लोग जिस डायरेक्शन में एंट्री को प्लेस करने वाले हैं, जैसे कि अगर आप लोग यहाँ पे इसके ब्रेकडाउन के बाद यहाँ पे आप लोग अपनी ग्रीन कैंडल पे एंट्री को प्लेस करते हैं और यहाँ पे क्या होता, मार्केट बस इसे टच करके वापस नीचे आ जाता। मतलब एस एन आर लेवल के पास आप लोग को एंट्री को प्लेस नहीं करनी है। अगर यही एस एन आर लेवल ना आप लोग के यहाँ पे आता, एक यहाँ पे आता, ओके, जैसे कि यहाँ पर भी हमारा एक एस एन आर लेवल आ रहा है, बट यहाँ पे क्या हो रहा है, इसके में यहाँ पे आप लोग, ओके, इसका ही क्या हो रहा है, यहाँ पे भी हमारा एक एस एन आर लेवल आ रहा है। तो यहाँ पे आप लोग एंट्री को प्लेस नहीं करनी, क्योंकि मार्केट यहाँ पे एक जोन के बीच में फंस चुका है। मार्केट यहाँ पे कुछ भी बिहेवियर दे सकता है। मार्केट ने यहाँ पे इतने बड़े जोन के बीच में अभी मार्केट ड्राइव करे, क्या पता मार्केट यहाँ पे ग्रीन रेड ग्रीन रेड करने लगे। और यहाँ पे जो हमारा कलर पैटर्न OTC market है फॉलो करता है, जैसे इसके ऊपर मैंने एक फुल वीडियो आप लोग के लिए अपलोड कर रखा है, कलर पैटर्न कैसे फॉलो करता है OTC market में Quotex जो हमारा है, ये हमारी चार्ट Quotex में कैसे फॉलो करती है, इसके ऊपर मैंने फुल वीडियो अपलोड कर रखा है, उसको भी जाके आप लोग देख लेना, वो भी काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेसी के साथ वर्क करता है मार्केट के साथ। और यहाँ पे आप लोग के सामने लाइव एक और एग्जाम्पल बनती हुई देखने मिला। अगर आप लोग इस कैंडल को देख रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा बड़ी कैंडल है, इसने हमारे मूव है उसको यहाँ पे ब्रेकआउट दिया इतनी बड़ी। देखिए जब भी बड़ी कैंडल बनती है उसमें हम लोग यहाँ पे एज्यूम करते हैं या तो हमारे बायर्स एग्जॉस्ट हो गए या तो हमारे सेलर्स एग्जॉस्ट हो गए, तो उनके जो नेक्स्ट कैंडल होती है वो उनके अपोजिट डायरेक्शन में बनती है। और यहाँ पे इतनी बड़ी ये ग्रीन कैंडल बनी, उसके बाद क्या हुआ, यहाँ पे अपोजिट डायरेक्शन बन गई एक रेड कैंडल। ओके, और इसकी एक्यूरेसी पे आप लोग शक मत करना, पहले आप लोग थोड़ा बहुत डेमो में ट्राई कर लेना, उसके बाद जाके आप लोग भले ही स्विच कर सकते हैं लाइव मार्केट में। आप लोग अगर शक होता है तो, नहीं तो आप लोग डायरेक्ट लाइव मार्केट में ही स्विच कर सकते हैं, क्योंकि इसकी एक्यूरेसी के ऊपर मैंने काफ़ी ज़्यादा वर्क किया, काफ़ी ज़्यादा ट्रेड्स को प्लेस किया है, काफ़ी टाइम के इस टाइम से इसके ऊपर मैं वर्क कर रहा हूँ, तभी जाके मैं आप लोग को ये Strategy बता रहा हूँ। ओके, तो I hope आप लोग को समझ में आ गए यहाँ पे मैं क्या एक्सप्लेन करना चाह रहा हूँ। अगर आप लोग कोई भी डाउट रहता है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में या तो मेरे TELEGRAM- चैनल पे आके पर्सनली अपना डाउट मुझसे क्लियर कर सकते हैं। और अगर आप लोग कुछ टॉपिक समझ में नहीं आया तो आप लोग वीडियो को दोबारा देख लेना, क्योंकि अगर आप लोग वीडियो को दोबारा देखेंगे तो उससे आप लोग काफ़ी अच्छी तरीके से आ, समझ में आ जाएगा, क्योंकि कोई भी पॉइंट ऐसे रहते हैं जो हम लोग से मिस हो जाते हैं वीडियो को सुनते हुए, या फिर हम लोग कहीं पे थोड़ा बहुत इधर उधर ध्यान नहीं देते। तो आप लोग वीडियो को दोबारा देखना और स्पीड इंक्रीज मत करना, क्योंकि जो कुछ मैं बोल रहा हूँ उसको बिल्कुल ध्यान से सुनना। इसमें आप लोग को काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड भी होता है, क्योंकि यहाँ पे आप लोग को आइडेंटिफाई करना पड़ता है कि कौन सी हमारी बड़ी रेड कैंडल है, कौन सी हमारी यहाँ पे ग्रीन कैंडल बड़ी है छोटी है। तो ओके, I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। मिलते हैं अपने ऐसी नॉलेज कंटेंट के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।